दिवास जीले से जुडे मुद्दे और शासन् प्रशासन द्वारा किये जा रहे कारियों को लेकर आज दिवास कलेक्टर डुक्टर शिरिकान्थ पांडे और S.P. चंदर्शेकर सौलंकी निक प्रेस वारता की इस दोरान देवास SP वा कलेक्टर ने पतरकारों से चर्चा की और कई एहम मुद्दों पर भी चर्चा की गई कलेक्टर डॉक्टर शिरिकान पांडे ने कहा कि पतरकार साथी लोकतंगर का चोथा स्थम है और मेरी और SP साहब की यही कोशिश रही की कि आप लोगों के साथ लगातार समवाद हो प्रेस से समवाद करने का उदेश्य यही था कि हम आपकी बात समवाद के माध्यम से सुन सके और जो मुद्दे और मामले हमारे संग्यान में नहीं आपाते उनको भी सुने और उनका भी निकारण कर सके साथी शासन और प्रशासन की जो कतिविदिया है पुलिस की कारेवाही है कि वो आप तक पहुँच सके और एक ही तस्वीर हमारे नागरिकों तक पहुच जाए साथी देवास स्पी चंदरशेकर सोलंकी और कलेक्टर शिरिकान पांडे ने एक साथ कहा कि दोनों डिपार्टमन चाहे प्रशासनिक हो या पुलिस विभाग चोटे करमचारी अधिकारी यदि मामले को लेकर लीपा पोती करते हैं तो उनको बक्षा नहीं जाएगा और उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कारेवाही की जाएगी साथ ही देवास स्पी चंदर्शेकर सोलंकी ने बच्चा चोर सक्रिय होने को लेकर कहा कि देवास में कोई भी इस तरह का मामला दर्ज नहीं हुआ है और यह सिर्फ और सिर्फ एक अफ़वा है प्रेस वारता ली गई और आपने प्रेस से जो है आपने और इसकी सर ने चर्चा किये देवास सेर के विकास के लिए और देवास सेर के हिट के लिए जो है यहाँ चर्चा हुई क्या मानते हैं आप सर कि इसका क्या रिजल्ट आएगा और तुकि आपने प्रेस की कुछ बाते हैं वह भी नोग करी उसके अपर आप सब साथी लोगतंतर का चौथा इस्तंभ है और मेरी और एसपी साब की लगातार ये कोशिश रही है उस कोशिश में हम लोग सफल भी हुए है कि आप लोगों के साथ लगातार संबाद हो कई बार प्रेस कांफरेंस के जरीए कई बार उपचारिक बैचकों के बाद हमने आप लोगों के साथ संबाद किया है ये हम लोगों ने कोशिश ये की कि आप लोगों से अनौपचारिक भी बाचीत की जाए और एक ये क्रम है जो एस्पी साब की पहल पर हम लोगों ने शुरू किया है कि हम नियमित अंतराल से आप लोगों के साथ अनौपशारिक चर्चा भी करेंगे तो जो आपके मुद्दे हैं जो हमारे संग्यान में नहीं आपाते हैं वो उनको भी हम समझें उनका भी हम लराकरन करें और जो प्रशासनक गतिविदिया है पुलिस की कारवाई है वो भी आप तक पहुंचे और एक सही तस्वीर हमारे नागरे को तक जाए इसके लिए हमने सभी के साथ बाच्चीत की है बिल्कुल हम कड़ी कारवाई लगातर कर रहे हैं हमने की भी है अज S.P. साब ने भी बताया कि बहुत बड़ी संख्या में पुलिस अधिकारियों को उपर कारवाई की है हमने अपने राज्योस और प्रशासन के दूसरे अधिकारियों के खलाव भी कारवाई की है यह हमारा आपका एक संयुक्त परिवार है उस परिवार में आप अलग नहीं है तो हम सब मिलके इस जिले के लिए इस परदेश के लिकास के लिए काम करेंगे ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए